नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, जिला सारंगढ़ बिलाईगढ़ से ये आपका आंगनबाड़ी सहायिका के लिए वैकेंसी आई हुई है। ये आपका जो जारी है वो तीन नौ दो हज़ार चौबीस को जारी हुआ है विज्ञापन। तो दोस्तों, क्या क्या क्राइटेरिया है, कितना पद है, ठीक है, क्या क्या शैक्षणिक योग्यता है, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, इसका चयन प्रक्रिया क्या रहने वाला है, इन सभी बातों को आज के इस वीडियो में हम लोग एक एक करके देखेंगे। तो आप वीडियो पर बने रहिए। अगर इस चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए वीडियो की ओर आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे विभाग का नाम, कार्यालय परियोजना अधिकारी एकीकृत बाल विकास परियोजना भड़गांव, जिला सारंगढ़ बिलाईगढ़, छत्तीसगढ़ से। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ से देखेंगे आवेदन पत्र दिनांक तीन नौ दो हज़ार चौबीस से ये आपका अट्ठारह नौ दो हज़ार चौबीस तक रजिस्टर्ड डाक या फिर स्पीड पोस्ट से कार्यालयीन समय ये आपका दस से साढ़े पाँच बजे तक परियोजना अधिकारी एकीकृत बाल विकास परियोजना भड़गांव, पिन कोड ये आपका four nine three triple two के पते पर आमंत्रित किया जाता है। निर्धारित तिथि के बाद प्राप्त आवेदनों को स्वीकार नहीं किया जाएगा। लिफाफा के ऊपर जिस पद हेतु विज्ञापन किया जा रहा है उस पद का नाम लिखा हो। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपका आ जाता है यहाँ पर नवीन स्वीकृत रिक्त पदों का वितरण। ठीक है, या इसमें क्रमांक है रिक्त आंगनबाड़ी केंद्र का क्रमांक और ग्राम पंचायत का नाम। ठीक है, ग्राम पंचायत का नाम, रिक्त पद का नाम व संख्या। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख सकते हो या यहाँ पर तेंदुभाठा, ठीक है, आंगनबाड़ी केंद्र का नाम, ग्राम पंचायत है टेढ़ी भद्रा, आंगनबाड़ी सहायिका एक पद। इसी तरह ग्वाली, ठीक है, ग्राम पंचायत का नाम सलिया घाट, आंगनबाड़ी सहायिका एक पद। ठीक है, इसमें सभी दिया हुआ है। तेंदुभाठा का है, ग्वाली, सरमंदी, ठीक है, ऊपर सलौनी कला, सब में एक एक पद दिया हुआ है। तेंदुआ, बेंदुआ, राम भाठा, ये आपका जुनवानी, रोहिना, गंधा गधा भाठा, गेड़ापाली, तेंदुदरहा, अमली भाठा। ठीक है दोस्तों, इसी तरह लुका डिब्बा, चीरचुआ, भाटापारा, सड़क पारा, ये आपका पीपाडोला, चोरभट्टी, लखुर्रीडी, भाटापारा, बलौदी। ठीक है, इसमें सभी में एक एक पद दिया हुआ है। तो इसमें हम लोग जानेंगे आवेदन किए जाने हेतु निम्न अनुसार अर्हताएँ हैं। ठीक है, इसमें आप देख सकते हैं आवेदिका की आयु अट्ठारह वर्ष से चवालीस वर्ष के मध्य होगी। आयु की गणना आवेदन आमंत्रित करने की सूचना जारी करने की तिथि से की जाएगी। सेवा की अधिकतम आयु पैंसठ वर्ष होगी। एक वर्ष या अधिक सेवा का अनुभव रखने वाली कार्यकर्ता या फिर सहायिका को, ठीक है, इसमें आपका सहायिका जिन्हें अनियमितता के कारण पूर्व में सेवा में बर्खास्त किया गया हो उन्हें दोबारा सेवा में नहीं लिया जाएगा। अनुभव हेतु संबंधित परियोजना अधिकारी द्वारा जारी प्रमाण पत्र ही आपका ये मान्य रहेगा। इसी तरह इसमें देख सकते हैं शैक्षणिक योग्यता, आंगनबाड़ी सहायिका पद हेतु आठवीं बोर्ड उत्तीर्ण होनी चाहिए। ठीक है, आपको आठवीं पास होना चाहिए। उसके बाद आ जाता है निवास प्रमाण पत्र। ग्रामीण क्षेत्र हेतु जिस ग्राम में पद रिक्त है आवेदिका की उसी ग्राम की स्थानीय निवास होनी चाहिए। आवेदन पत्र के साथ निवास के संबंध में निम्नलिखित में से कोई एक दस्तावेज संलग्न आपको किया जाना अनिवार्य है। उसके बाद आ जाता है उस ग्राम की मतदाता सूची में आपका नाम दर्ज हो, आवेदन पत्र में उसके क्रमांक का उल्लेख कर प्रतिलिपि लगाई जाए। अथवा इसमें है ग्रामीण क्षेत्र हेतु संबंधित ग्राम पंचायत के सरपंच तथा सचिव द्वारा जारी संयुक्त हस्ताक्षरित निवास प्रमाण पत्र, ठीक है, ग्राम में निवास करने का करने का मान्य रहेगा। इसमें टिप टिप में लिखा हुआ है यदि किसी आवेदक के निवास के संबंध में कोई शिकायत प्राप्त होती है तो उस आवेदक के निवास के सत्यापन हेतु सक्षम अधिकारी द्वारा जारी निवास संबंधी प्रमाण पत्र ही मान्य किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आ जाता है आपका जाति प्रमाण पत्र। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग के आवेदिका हेतु सक्षम अधिकारी द्वारा जारी किया गया जाति प्रमाण पत्र संलग्न करना अनिवार्य है। गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवार की महिला होने पर संबंधित सक्षम अधिकारी द्वारा जारी किया गया प्रमाण पत्र ही इसमें आपका मान्य किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आ जाता है आपका परित्यक्तता के संबंध में निम्न में से एक प्रमाण पत्र मान्य होंगे, जैसे कि ग्रामीण क्षेत्र संबंधित ग्राम पंचायत के सरपंच अथवा सचिव द्वारा जारी संयुक्त हस्तांतरित प्रमाण पत्र प्रस्तुत इसमें किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसमें बहुत सारा फैक्ट दिया हुआ है। मैं इस पी डी एफ को मैं टेलीग्राम में या फिर व्हाट्सअप चैनल में प्रोवाइड करा दूंगा, वहां से आप लोग अच्छे से ठीक है पढ़ लेना, उसके बाद ही आप लोग फॉर्म को भरना। उसके बाद आ जाता है यहाँ पर मेन मेन पॉइंट को देख रहे हैं। आंगनबाड़ी सहायिका पद हेतु जिस आवेदिका के आठवीं कक्षा की अंक सूची ग्रेड में हो वे ग्रेड अंक सूची के साथ अलग से अनिवार्य रूप से अपने आठवीं उत्तीर्ण स्कूल के प्रधान पाठक या फिर प्राचार्य से आठवीं कक्षा में कुल पूर्णांक प्राप्तांक प्रतिशत लिखे गए प्रमाण पत्र आवेदन पत्र में संलग्न करें। उसके बाद आ जाता है मूल आवेदन के साथ संलग्न अभिलेखों के आधार पर ही अभ्यर्थी के आवेदन पत्रों का मूल्यांकन किया जाएगा। दावा आपत्ति के समय किसी भी प्रकार के अन्य कोई भी नवीन दस्तावेज स्वीकार नहीं किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आ जाता है गरीबी रेखा परिवार के सदस्य होने पर आवेदिका राशन कार्ड की छाया प्रति अनिवार्य रूप से आवेदन पत्र में संलग्न करें। स्वयं का पता लिखा, ठीक है, स्वयं का पता लिखा होना चाहिए। मध्यम आकार के लिफाफा में जिसमें उनतीस रुपये का डाक टिकट लगा हो अनिवार्य आवेदन के साथ इसमें प्रेषित करें। ठीक है दोस्तों, कुछ इस प्रकार से था ये आपका नोटिफिकेशन, ये आपका फॉर्म, ठीक है, ऑफलाइन फॉर्म है तो इसको आपको भरना पड़ेगा। ठीक है, बहुत ही सिंपल है, कुछ ज़्यादा नहीं है।
ठीक है दोस्तों, इसको आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद ही ठीक है, यहाँ पर दिया हुआ है क्या क्या आपको संलग्न करना है करके, यहाँ पर घोषणा पत्र, आवेदिका के हस्ताक्षर, दिनांक, स्थान, बस इतना ही है। ठीक है दोस्तों, तो कैसा लगा मेरा आज का वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।